दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा दस के NCERT के विज्ञान किताब से अध्याय दो, अम्ल क्षारक एवं लवण के अंतर्गत बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न करने जा रहे हैं। प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, क्या आप जानते हैं, क्या आप जानते हैं लिटमस विलयन बैगनी रंग का रंजक होता है? तो क्या आप जानते हैं लिटमस पेपर क्या होता है? अम्ल और क्षार का पता लगाने के लिए लिटमस पेपर का उपयोग किया जाता है। तो लिटमस विलयन बैगनी रंग का रंजक होता है, क्या आप जानते हैं? प्रश्न का मतलब है, एक हमारे पास बीकर है, इस तरह से यदि हमारे पास कोई बीकर है और इस बीकर में क्या है, द्रव अवस्था में, विलयन का मतलब होता है द्रव अवस्था में क्या है, लिटमस, लिटमस क्या है, लिटमस विलयन है, लिटमस विलयन, ये क्या है, लिटमस, इसमें लिटमस विलयन है, लिटमस विलयन है यानी एक्वस है, एक ए क्यू माने एक्वस यानी विलयन, लिटमस विलयन है। एक बीकर है, ये हमारे पास बीकर है या गिलास है, गिलास भी ले सकते हैं, बीकर भी ले सकते हैं। इसमें लिटमस विलयन है और किस रंग का है, बैगनी रंग का है। इसका रंग कैसा है, बैगनी रंग का है, बैगनी रंग का ये हमारा लिटमस विलयन है, रंजक है। तो ये लिटमस विलयन कैसे प्राप्त होता है, ये होता है लीचेन, लीचेन का कवक होता है और ये थाइलोफाइटा समूह के, लीचेन होता है, लाइकेन होता है, लाइकेन, लाइकेन, ये कक्षा सात के NCERT के बुक में दिया गया है लाइकेन। लाइकेन कवक से क्या बनता है, लिटमस पेपर बनता है। ये बताया गया है कक्षा सात के NCERT के बुक में, सात के NCERT के बुक में, सेवन क्लास, क्लास सेवन के NCERT के बुक में बताया गया है कि लिटमस पेपर जो होता है, लिटमस विलयन, लिटमस पेपर लाइकेन से बना होता है। लेकिन हाई स्कूल के NCERT किताब में दिया गया है लीचेन, लीचेन जो है, लीचेन से ये क्या बनता है, लिटमस विलयन बनता है, जो बैगनी रंग का होता है। कैसा होता है, एक अच्छा दस के क्लास, क्लास जो है ये टेन की किताब में दिया गया है, अम्ल क्षार एवं लवण के अध्याय में दिया गया है। और ये थाइलोफाइटा समूह का ये कवक होता है, ये झाड़ी होता है, यानी ये पेड़ नहीं होता है, झाड़ी नुमा पेड़ होता है। तो कहने का मतलब थाइलोसाइड, थाइलोफाइटा समूह के जो लाइकेन होता है, लीचेन होता है, जिस तरह के थाइलोफाइटा समूह के जितने भी कवक, जितने भी झाड़ियाँ होती हैं, उनसे क्या बनाया जाता है, लिटमस विलयन या लिटमस पेपर बनाया जाता है। तो आपने समझा लिटमस पेपर कैसे बनाया जाता है। लिटमस पेपर बैगनी रंग का रंजक होता है, तो ये जो है बैगनी रंग का होता है। जो लीचेन होता है, इससे यदि रस निकाला जाता है, लाइकेन की झाड़ी से, लीचेन की झाड़ी से रस निकाला जाता है, तो उसका रस क्या होता है, बैगनी कलर का होता है।
और ये बैगनी कलर कलर का होता है। इसी बैगनी कलर या इसी लीचेन के रस से क्या बनता है? लिटमस पेपर बनता है। क्या बनता है? लिटमस लिटमस पेपर। लिटमस पेपर कैसे बनता है, थोड़ा सा हम इसको भी बताएंगे आज आपको। लिटमस पेपर क्या होता है? सोख्ता पेपर। जिस तरह से सोख्ता पेपर आता है, प्रयोगशाला की दुकान से आप सोख्ता पेपर ले सकते हैं। थोड़ा खुदरा हुआ पेपर होता है, थोड़ा थोड़ा उभरा हुआ होता है। वो सोख्ता पेपर इसलिए कहा जाता है क्योंकि कहीं इंक गिर गया है, कहीं कोई चीज़ पानी है, थोड़ी गीली गीली जगह है, इसको सुखाना हो तो उस पेपर का प्रयोग किया जाता है, इसलिए उसे सोख्ता पेपर कहा जाता है। तो सोख्ता पेपर में क्या करते हैं, लिटमस विलयन डाल दिया जाता है। ये जो सोख्ता पेपर हमारा है, इसे सोख्ता पेपर हमारे पास है, इसको क्या कर किया जाता है, लिटमस विलयन में, बैगनी कलर के लिटमस विलयन में डुबो दिया जाता है। ये सोख्ता पेपर है, सोख्ता सोख्ता पेपर। ये सोख्ता पेपर को लिटमस विलयन को डाल दिया जाता है, तो ये क्या हो जाता है, ये हमारा क्या तैयार हो जाता है, लिटमस पेपर। क्या तैयार हो जाता है, ये लिटमस पेपर तैयार। इसे छोटा छोटा टुकड़ा काट लिया जाता है, इस तरह छोटे छोटे निशान बना करके इसे छोटे छोटे टुकड़े काट लिया जाता है। तो लिटमस पेपर किससे बनता है, लिटमस विलयन से लिटमस पेपर बनता है। यानी अब हमने समझ लिया ये रंजक माने रंगने वाला पदार्थ होता है। तो लिटमस विलयन और लिटमस पेपर दोनों क्या होता है, अलग होता है। और एक एक चीज़ और हमको समझना है, लिटमस जो विलयन होता है न अम्ल होता है, न अम्लीय होता है, न अम्ल होता है और न क्षारक होता है, न क्षारक होता है। लिटमस विलयन होता है न अम्ल अम्लीय होता है और न क्षारक होता है। इसका ये गुण होता है, यानी उदासीन होता है। क्या होता है, उदासीन। ये उदासीन क्या होता है, लिटमस विलयन। ये हमारा क्या है, लिटमस। ये लिटमस विलयन ना अम्लीय होता है ना क्षारीय होता है, यह उदासीन होता है। तो इस तरह से प्राकृत में पाए जाने वाला, ये प्राकृतिक से अवस्था से यानी प्राकृत में पाया जाता है, जो नेचर में पाया जा, जाता है, हमारे वायुमंडल में पाया जाता है, पेड़ पौधों से प्राप्त किया जाता है। इस तरह का ये हमारा अम्ल क्षार को पता लगाने वाला लिटमस विलयन हो, कहला होता है या कहलाता है। अगला है, इस तरह से अम्ल क्षार का पता लगाने के लिए क्या होता है, लाल पत्ता गोभी। लाल पत्ता गोभी का जो पत्ता होता है, आपने देखा होगा लाल पत्ता गोभी का जो पत्ता होता है, उसकी सहायता से भी हम जिस तरह लिटमस पेपर लिटमस विलयन प्राप्त किया जाता है, कहने का मतलब है हल्दी से, हल्दी से और जो है लाल पत्ता गोभी से और पेटूनियम, पेटूनियम फूल है, ये क्या है, ये फूल है, ये क्या होता है? फूल। पेटूनियम फूल है, आप इंटरनेट पे सर्च करके देख सकते हैं। जेरेनियम ये भी फूल है, ये फूल है, रंगीन फूल होता है, लाल कलर का रंगीन फूल होता है। हाइड्रेजिया, हाइड्रेजिया ये भी फूल है और ये फूल है। और कह रहा आदि, आदि का, आदि का मतलब गुड़हल का फूल का भी इस्तेमाल हम कर सकते हैं, यानी गुड़हल का फूल, हल, गुड़हल का फूल, यानी गुड़हल का फूल का प्रयोग करके हम लिटमस पेपर बना सकते हैं। लाल पत्ता गोभी का फूल का प्रयोग, लाल पत्ता गोभी के पत्ते का रस निकाल करके हम लिटमस पेपर बना सकते हैं। हल्दी का प्रयोग करके हम लिटमस पेपर बना सकते हैं। और ये होता है पेटूनियम, पेटूनियम के फूल से भी हम लिटमस पेपर बना सकते हैं। जो जेरेनियम के पेपर से भी, जेरेनियम के पुष्प से भी हम फूल से भी लिटमस पेपर बना सकते हैं। हाइड्रेजिया के पुष्प से भी हम लिटमस पेपर बना सकते हैं। लिटमस पेपर का मतलब होता है अम्ल और क्षार का पता लगाने में लिटमस पेपर का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है। इस अध्याय में हम लिटमस पेपर के द्वारा और लिटमस विलयन के द्वारा अम्ल क्षार का पता लगाएंगे। तो इस तरह से हमने समझा, क्या समझा? क्या आप जानते हैं लिटमस विलयन बैगनी रंग का रंजक होता है? तो आपने जान लिया, समझ लिया कि लिटमस पेपर अलग है और लिटमस विलयन, लिटमस पेपर ऐसे लिटमस विलयन से प्राप्त किया जाता है और लिटमस विलयन लाइचेन, लाइकेन, लाई, सॉरी, लाइकेन, लीचेन के झाड़ियों से, उसके छोटे-छोटे पौधे होते हैं, उसके रस से क्या बनता है? बैगनी कलर का लिटमस विलयन बनता है। और लिटमस विलयन ना तो अम्लीय होता है, ना क्षारीय होता है, या तो उदासीन होता है। इसको यदि आप अच्छे से समझेंगे तो अम्ल क्षार, अम्ल क्षारक एवं लवण के अध्याय को आप अच्छे तरह से समझ सकेंगे और आपको लंबे समय तक ये बातें याद रहेंगी और परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं।